एक फोजी का दर्द क्या होता है उन कुर्सी वालों को दिखाना चाहूंगी बताना चाहूंगी एक फोजी की मजबूरी हमें मत छुट्टी दो हमें मत छुट्टी दो मत भत्ता दो बस काम यही अब करने दो चाहे वेतन आधा कर दो पर कुतों में गोली भरने दो हर हर मोधी घर घर मोधी यह नारा सर के पार गया इक दो कोड़ी का जेहादी सैनिक को थपड मार गया अरे थपड खाए गदारों के इतने भी मजबूर नहीं हम भारत मागे सैनिक है कोई भड़े के मजदूर नहीं अब और नहीं लाचार करो हम जीते जी मर जाएंगे खुद को देख न पाएंगे इस वर्दी पर शरमाएंगे फोजी वर्दी पर शरमाएंगे या तो कस्मीर उन्हें दे दो अरे सुन लो सुन लो दिल्ली वालो सुन लो या तो कस्मीर उन्हें दे दो या आरपार का काम करो अब सैना को दो जिम्मेदारी तुम दिल्ली में आराम करो तुम कुरसी पे आराम करो इस राजनीती ने गाटी को सरदर्द बना कर छोड़ा है भारत के वीर जवानों को ना मर्द बना कर छोड़ा है ना मर्द बना कर छोड़ा है मा का आचल सच रहे, भारत मा का आचल सच रहे, हम दागी भी बन सकते हैं, दिल्ली गर यूही मोन रही हम बागी भी बन सकते हैं, एक मा कस्मीर में पिटने वाले फोजी बेटे से क्या कहती है, जब देखती है कि उसका बेटा किस तरह गदारों से थपड़ खा रहा है, तो क् फोन किया माने बेटे को तूने नाक कटाई है तेरी बेहना से सब कहतें बुझ दिल तेरा भाई है बुझ दिल तेरा भाई है अरे ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्यालाचारी थी कुछ कुछ कुछों की टोली कैसे तुम सेरों पर भारी थी तुम सेरों पर भारी थी गीदर बेटा पैदा करके वो मा कहती है एक फोजी से के गीदर बेटा पैदा करके मैंने कोखल जाई है तेरी बेहना से सब कहते बुजदिल तेरा भाई है बुजदिल तेरा भाई है अब वो फोजी अपनी मा के बात सुनकर कहता है के मां इतना भीला चार नहीं था मां मेरी मजबूरी थी उपर से फर्मान नहीं था चुपपी बहुत जरूरी थी सरकारे ही पिटवाती है मां हम कौन गदारों से दोली का आदेश नहीं है दिल्ली के दरबारों से गिन गिन कर मैं बदला लूँगा गिन गिन कर मैं बदला लूँगा कसम याज खाता हूँ तु गुडिया से कह दे मां ना बुजदिल उसका भाई है ना बुजदिल उसका भाई है सुनकर नाटा लो यारो सिर्फ सुनकर नाटा लो यारो एक फोजी के ज़स्बातों को अधोनी होने से पहले फैला दो इन बातों को तुम फैला दो इन बातों को बहना के सचे भाई हो तो सबको बता दो इन बातों को एक फोजी का दर्द भरत मता की जे, भरत मता की जे, भरत मता की जे